दोस्तों नमस्कार। hanuman chalisa की शक्ति के बारे में बहुत कुछ कहा और लिखा गया है। अलग-अलग जगह पर बताया जाता है कि कैसे hanuman chalisa का पाठ करने से लोगों की समस्या दूर हो जाती है। hanuman chalisa को लिखा था रामचरितमानस लिखने वाले गोस्वामी तुलसीदास जी ने। hanuman chalisa को गाकर अपनी आवाज में रिकॉर्ड करने वालों में सोनू निगम और मशहूर गजल गायक पंकज उधास भी शामिल हैं। ये दोनों गायक ऐसे हैं जिन्होंने केवल रिकॉर्ड कराने के लिए ही hanuman chalisa नहीं गाया, बल्कि व्यक्तिगत जीवन में भी ये दोनों सिंगर hanuman chalisa का नियमित पाठ करते रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स में कहा गया है कि पंकज उधास अपने हर कॉन्सर्ट से पहले hanuman chalisa का पाठ जरूर करते हैं। इसके अलावा सिंगर सोनू निगम ने भी hanuman chalisa को लेकर कुछ दिन पहले एक बड़ा खुलासा किया। एक इंटरव्यू में सोनू निगम ने बताया है कि कैसे hanuman chalisa ने उनकी और उनकी फैमिली की जिंदगी पर आए संकट को दूर कर दिया था। सोनू निगम ने बताया है कि उनका परिवार कैसे पाकिस्तान में हुए एक ब्लास्ट में बाल-बाल बचा था। यह वाकया 2004 का है, जब सोनू निगम कराची में एक कॉन्सर्ट के लिए गए थे। 2004 में 10 अप्रैल को यह कॉन्सर्ट आर्मी एरिया में होना था। सोनू निगम ने एक आरजे को दिए इंटरव्यू में बताया है कि वो हमेशा अपने शो में hanuman chalisa पढ़ते हुए ही जाते थे और उस दिन कराची में भी कॉन्सर्ट के लिए वो hanuman chalisa पढ़ते हुए ही जा रहे थे। तभी अचानक एक आवाज आई और जिस गाड़ी में सोनू जा रहे थे उसके बगल वाली गाड़ी के परखच्चे उड़ गए। पता चला कि वहां एक शख्स खड़ा था जिसका सिर उसके धड़ से अलग हो गया था। सोनू निगम का कहना है कि उस ब्लास्ट में उनका पूरा परिवार बच गया क्योंकि वो उस वक्त hanuman chalisa का पाठ कर रहे थे। सोनू निगम इससे पहले ये भी बता चुके हैं कि उन्हें hanuman chalisa पढ़ने की आदत उनकी मां की वजह से पड़ी। उनकी मां ने बचपन से ही उन्हें hanuman chalisa पढ़ने के लिए मोटिवेट किया था। सोनू निगम ने हाल ही में hanuman chalisa का अपना वीडियो भी लॉन्च किया था। उत्तर प्रदेश में गोरखपुर महोत्सव 2023 के दौरान उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की मौजूदगी में ये वीडियो लॉन्च किया गया था।